हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel education Nikhil study में स्वागत है। आज की video class 12th English grammar में से हमारा topic क्या चल रहा है, synonyms. Very very most important synonyms की सीरीज चल रही है जो हर साल बोर्ड परीक्षा में लगातार पूछे गए हैं। उन्हीं synonyms को हमने उठाया है। इसमें आपको 20 synonyms बताए जाएंगे जो बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मैं यकीन से कह सकता हूँ 100% बोर्ड परीक्षा में 2022 में यही प्रश्न आपको दोबारा से देखने को मिलेंगे। तो पार्ट इसका 6, अगर इससे पहले की वीडियो देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप जाकर हमारी वीडियो को वहां देख सकते हैं। नंबर 1 पे है हमारा रिफ्यूज। रिफ्यूज मतलब क्या होता है, इनकार। तो इसका जो synonyms लिखेंगे वो लिखेंगे हम decline, D E C L I N E. Decline मतलब क्या होता है, पतन, पतन। डेक्लाइन मतलब क्या होता है, पतन। तो आपको सिर्फ क्या करना है, हिंदी वर्ड का यूज नहीं करना है। मैंने सिर्फ हिंदी इसलिए लिखी है जिससे कि आपको उस वर्ड की हिंदी भी पता चले और कहीं भी बहुत जल्दी से इसे याद कर सकते हैं, क्योंकि हिंदी वर्ड अगर हमें पता रहता है तो इंग्लिश याद करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। तो इसलिए हमने आपको हिंदी भी बताई है और आप जितनी जल्दी याद कर लेंगे बोर्ड परीक्षा में आपको उतना ही आसान रहेगा। तो मेरे हिसाब से आपको अभी से तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें बाद में याद कर लेंगे। तो ये 3 नंबर आपके पूछे जाते हैं, 3 नंबर के synonyms पूछे जाते हैं। तो यकीनन अब मैं बता सकता हूँ कि ये 3 नंबर ही जुड़ जुड़ कर आपके कई सारे नंबर बनते हैं। तो ये मत सोचिए 3 नंबर के हैं तो इसे याद नहीं करना है। आप जितने इसी में से आप हमारे वीडियो में से याद करेंगे तो आपको पूरे 3 के 3 नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि इसी में से आपको देखने को मिलने वाला है। ठीक है, नंबर सेकंड पे है स्पाइट। स्पाइट मतलब क्या होता है, बावजूद, बावजूद। तो इसका synonyms लिखेंगे, लिखेंगे malice, M A L I C E. Malice मतलब क्या होता है, द्वेष। ठीक है, मेलाइज मतलब द्वेष। नंबर थर्ड पे है हमारा sorrow, S O double R O W. Sorrow मतलब क्या होता है, शोक। तो इसका synonyms हम लिखेंगे distress, D I S T R E double S. Distress मतलब क्या होता है, संकट। डिस्ट्रेस मतलब क्या होता है, संकट। सोरो मतलब शक और डिस्ट्रेस मतलब संकट। नंबर 4 पे हमारा नेक्स्ट है हमारा नंबर 4 पे सेक्रेड। सेक्रेड मतलब क्या होता है, पवित्र, S A C R E D. Sacred मतलब पवित्र होता है। तो इसका जो synonyms लिखेंगे वो लिखेंगे holy, H O L Y, holy. तो होली को हिंदी में क्या कहते हैं, होली ही कहते हैं। ठीक है, नंबर 5 पे हमारा regular, R E G U L A R. Regular मतलब क्या होता है, नियमित। तो इसका synonyms लिखेंगे हम। रेगुलर का synonyms होता है normal, N O R M A L, normal. Normal मतलब क्या होता है, सामान्य।
रेगुलर मतलब नियमित, नॉर्मल मतलब सामान्य। नंबर सिक्स पे हमारा रेवरेंस मतलब श्रद्धा, R E V E R E N C E, reverence मतलब क्या होता है? श्रद्धा। तो इसका synonyms होगा एडमिट्रेशन। तो क्या लिखेंगे? A D M I R A T I O N, admiration मतलब क्या होता है? प्रशंसा। ठीक है, रेवरेंस मतलब श्रद्धा और एडमिरेशन मतलब क्या होता है? प्रशंसा। नंबर सेवन पे क्या लिखा हमारा? Struggle, S T R U double G L E, struggle मतलब क्या होता है? संघर्ष। तो इसका जो synonyms है वो होगा effort, E double F O R T, effort मतलब क्या होता है? प्रयास, प्रयास करना। ठीक है, स्ट्रगल मतलब संघर्ष, एफर्ट मतलब प्रयास। आपको सिर्फ हिंदी याद करने के लिए रखी है, सिर्फ आप इंग्लिश इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। अपने फेयर कॉपी में लिखना तो सिर्फ इंग्लिश वर्ड लिखना, हिंदी अगर आप लिखना चाहते हैं तो हिंदी वर्ड का भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, नंबर एट पे हमारा sufficient, S U double F I C E N T, sufficient मतलब क्या होता है? पर्याप्त। तो इसका जो synonyms लिखेंगे वो लिखेंगे enough, E N O U G H, enough मतलब क्या होता है? काफ़ी, या इसे हम कह सकते हैं काफ़ी लिख सकते हैं हम, या तो हम पर्याप्त कह सकते हैं। ठीक है, बस इतना, या तो काफ़ी लिख सकते हैं या तो हम इसे बस भी लिख सकते हैं। बस वाली बस नहीं, मतलब कि बस मना करना। ठीक है, नंबर नाइन पे हमारा summit, S U double M I T, summit मतलब क्या होता है? शिखर सम्मेलन। तो इसका synonyms हम लिखेंगे वो लिखेंगे peak, P E A K, peak मतलब क्या होता है? चोटी। सबमिट मतलब शिखर सम्मेलन, पीक मतलब चोटी। मैं ये आपको बीस लिखवा तो दूंगा, एक बार याद करना, और आप इसे रफ कॉपी में लिखेंगे तो आपको बहुत जल्दी और आसान तरीके से मैंने आपको बताया तो आप बहुत जल्दी इसे याद कर लेंगे। ठीक है, तो एक बार लिख के प्रैक्टिस जरूर करना। नंबर टेन पे क्या लिखा है? टेम्पोरल मतलब लौकिक, T E M P O R A L, temporal मतलब लौकिक। तो इसका जो synonyms लिखेंगे वो लिखेंगे worldly, W O R L D L Y, worldly मतलब सांसारिक। ठीक है, वर्ल्डली मतलब सांसारिक। ठीक है, नंबर इलेवन पे हमारा transient, transient, T R A N S I E N T, transient मतलब क्या होता है? क्षणिक। तो इसका synonyms हम लिखेंगे M O M E N T A R Y, momentary मतलब क्या होता है? क्षणिक।
दोनों का अर्थ तो वही है, ट्रांसिएंट मतलब कि क्षणिक होता है, मोमेंट्री मतलब कि क्षणिक होता है। ये आर, ये आर लिखा है, ये वाई लिखा है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा ट्वेल्व नंबर पे टेडियस मतलब दिलचस्प, T E D I O U S, tedious मतलब दिलचस्प। तो इसका जो synonyms होगा वो होगा dull, D U double L, dull मतलब क्या होता है? सुस्त। टेडियस मतलब दिलचस्प और डुल मतलब सुस्त, ठीक है। नंबर थर्टीन पे हमारा लिखा है thrive, T H R I V E, thrive मतलब क्या होता है? कामयाब। थ्री मतलब कामयाब। तो इसका synonyms लिखेंगे हम flourish, F L O U R I S H, flourish मतलब क्या होता है? पनपने, ठीक है। फ्लोरियस मतलब होता है पनपने और थ्री मतलब कामयाब। नंबर फोर्टीन पे हमारा टारगेट, क्या लिखा है? टारगेट। टारगेट मतलब क्या होता है? लक्ष्य। टारगेट मतलब होता है लक्ष्य। तो इसका हम लिखेंगे synonyms A I am. ए मतलब क्या होता है? उद्देश्य, ठीक है। ए I am, M मतलब उद्देश्य है। नेक्स्ट हमारा नंबर फिफ्टीन पे है ट्रम्प, टी आर आई ये यू है, एम पी एच, ट्रम्प मतलब विजय। एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, T R I U M P H, Trump मतलब विजय। तो इसका synonyms लिखेंगे हम C O N Q U E S T, conquest मतलब क्या होता है? विजय। ट्रम्प मतलब भी विजय और कंक्यूस्ट मतलब भी विजय। नंबर सिक्सटीन पे हमारा यूनिक, यूनिक मतलब क्या होता है? Aditya, U N I K U E. मैं स्पेलिंग इसलिए बता दे रहा हूँ जिससे कि आपको लिखने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो आप सिर्फ वर्ड को सही लिखना, गलत मत लिखना, चाहे वीडियो को बार बार आप पीछे करके देख सकते हैं, ठीक है। यूनिक मतलब आदित्य। तो, तो इसका जो synonyms लिखेंगे वो होगा sole, S O L E, sole मतलब एकमात्र, ठीक है। नंबर सेवनटीन पे हमारा unlawful, U N L A W है, ठीक है, ये डब्ल्यू एफ यू एल। एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, U N L A W F U L, unlawful मतलब गैर कानूनी। तो इसका जो synonyms लिखेंगे वो लिखेंगे illegal, I double L E G A L, illegal. Illegal मतलब क्या होता है? अवैध। एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, I double L E G A L, illegal मतलब क्या होता है? अवैध। नंबर एटीन पे हमारा नेक्स्ट है जील। जील मतलब क्या होता है? जोश, जेड ई ए एल, जील मतलब क्या होता है? जोश। तो इसका synonyms होगा P A double S I O N, passion मतलब क्या होता है? जुनून। ठीक है, नंबर 19 पे हमारा valuable, V A L O U R, valour. Valour मतलब क्या होता है? वीरता। तो इसका synonyms होगा bravery, B R A V E R Y, bravery मतलब क्या होता है? वीरता। आज का लास्ट हमारा synonyms है हमारा worthy, W O R T H Y, worthy मतलब क्या होता है? योग्य। तो इसका जो synonyms होगा वो होगा V A L U A B L E, valuable मतलब मूल्यवान। तो आज से synonyms की सीरीज समाप्त होती है। अगर इसी तरीके से वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कर लो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, जिससे कि आपकी तरह और भी लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें।